नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम दिनेश पांडे है और आप सभी का Competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर जो MPPSC को लेकर के मैं crash course and MCQ series जो हमने चलाया है उस पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं और ये उम्मीद करता हूं कि हम जो आप लोग के लिए ये जो अथक प्रयास कर रहे हैं कि आप लोग को वो सारी सुविधाएं, वो सारी कंटेंट मिल जाए जिससे आपके एग्ज़ाम अच्छे हो, उसमें हम सफल होएं, ठीक। और आपको वो सारी चीज़ें मिल रही होंगी जो आपको जिस चीज़ की ज़रूरत है। और इसी के साथ ही आज फिर एक नया टॉपिक लेकर के आपके सामने आज मैं उपस्थित हूँ। और आज हम लोग पढ़ रहे हैं, आप लोग को पता है कि मैं इकोनॉमिक्स पढ़ा रहा हूँ और आज हम लोग पढ़ रहे हैं NBFC, non banking financial company. आज ये हमारा नया टॉपिक है। एक्चुअली ये कोई टॉपिक नहीं है, अगर अपन देखेंगे, ठीक है ना, तो ये सामान्यतः दे दिया गया आपके MPPSC में, मगर ओवरऑल ये है कि ये केवल टाइम, ये थोड़ा सा ही है, मतलब एक तरीके से उसको ये बोल सकते हैं कि टाइम पास वाला मैटर है, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन कि नॉन banking फाइनेंशियल कंपनी क्या है, ये आपके प्रीलिम्स का कोई मतलब नहीं है, ठीक। ये आपके मेंस में आ सकते हैं या मेंस में आपको इसमें आंसर राइटिंग करने के लिए हो सकता है, बट प्रीलिम्स में इससे संबंधित कोई क्वेश्चन नहीं है, ठीक। चाहे MPPSC हो चाहे cgpsc हो, अगर अपन देखते हैं तो इस टॉपिक्स का दोनों से कोई लेना देना नहीं, मगर आपके सिलेबस में दिया हुआ है तो आपको इसके बारे में जानना पड़ेगा। इसी का एकदम छोटा टॉपिक है ये, और इसको शॉर्टकट में और बहुत ही आसान शब्दों में, आसान तरीकों से मैं इसको आपको समझाऊंगा, ठीक, और उसको आपको पढ़ना है, क्लियर, ठीक। अगर इससे रिलेटेड एमसीक्यू बोलोगे तो इससे रिलेटेड एमसीक्यू भी ज़्यादा है ही नहीं, या ये बोल सकते हैं कि इससे रिलेटेड एमसीक्यू को हम लोग करें कि ना करें ये भी एक डाउटफुल है। डाउटफुल इसलिए है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आएगा नहीं आएगा कोई कंफर्म नहीं है, क्लियर, क्योंकि ऑलरेडी वो rbi और foreign trade है और जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट वाला मैटर है वही पूरा कवर कर लिया है, ठीक। तो ये मैटर जो है आपका, इसमें एमसीक्यू भी बनेगा तो उसको मैं आप लोग के सामने लेकर के आऊँगा। अभी फिलहाल हम लोग सब्जेक्टिव मैटर पे हम लोग इस डिस्कशन करेंगे और ये टॉपिक हम लोग का थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है, मगर फिर भी आप इसको सुनिए और इसको देखिए। देखो जो इंपॉर्टेंट है उसको मैं ज़रूर बता रहा हूँ कि हाँ ये इंपॉर्टेंट है, मगर जो नहीं है क्लियर तो उसको क्लियर बताना जरूरी है। क्यों? क्योंकि अगर मैं इसको नहीं बताऊंगा तो आप इस पर पता चला बहुत ज़्यादा वर्क कर दिए और इस पर ज़्यादा वर्क करने के चक्कर में आपका जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो छूट जा रहा होगा, क्लियर। तो हमें क्या करना है, मैं शुरू में भी बोला हूँ कि हमें वो चीज़ें पढ़नी है, वो चीज़ें देखनी है जहाँ से क्वेश्चन हमेशा आता है, क्लियर। एग्जाम निकालने का यही तरीका है कि आप एक बार एनालाइज कीजिए कि हमें क्या चीज़ ज़्यादा फोकस करनी है और किस पे थोड़ा कम फोकस। फोकस सब पे करना है, मगर किस पे ज़्यादा करना है किस पे कम, ये आप अपने एनालाइज करके निकाल सकते हैं, ठीक। तो मैं भी उसी तरीके से आपको ये चीज़ बताता हूँ कि ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि नहीं है, ठीक, मगर फिर भी ये आपके सिलेबस में है तो हमको इसको पढ़ना पड़ेगा, क्लियर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। NBFC, non banking financial company किसको बोलते हैं, ठीक है। तो नॉन banking फाइनेंशियल कंपनी अगर देखेंगे ठीक है, तो इसका फुल फॉर्म आपका क्या है? नॉन banking फाइनेंशियल कंपनी, मतलब वो कंपनी, मतलब वो बैंक जो है तो बैंक मगर बैंक के जैसा कार्य नहीं करती, मतलब कानूनी रूप से ये बैंक का, बैंक के तहत इसको मान्यता नहीं होता। इसमें सारा चीज होगा, लेन देन होगा, ऋण उपलब्ध होगा, सब होगा, मगर ये बैंक की तरह मान्यता प्राप्त नहीं होती। जैसे rbi का भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1935 में जैसे भारत में जितने भी नेशनल बैंक्स हैं और अन्य बैंक हैं उनको वहां से मान्यता मिली है banking का कार्य का, तो वैसे इनको मान्यता नहीं है, मगर फिर भी ये बैंक के समान होते हैं। नॉन banking फाइनेंशियल कंपनी का मुख्य उद्देश्य था कि लोगों को लोन प्रोवाइड कराना, ऋण उपलब्ध कराने के लिए इसका क्या किया गया, गठन किया गया। इस नॉन banking फाइनेंशियल कंपनी का कंपनी अधिनियम 1956 के तहत रजिस्टर्ड हुआ है, रजिस्टर्ड हुआ है ये, और इसी के तहत ये क्या करता है, banking की तरह, बैंक की तरह ये कार्य करता है। इसको बनाने का मुख्य उद्देश्य ये था कि वो जगह जहां पर बैंक ना हो या ऐसा लोन जो अन्य बैंक प्रोवाइड ना करता हो, वो सब सारा काम कौन करेगा, नॉन banking फाइनेंशियल कंपनी करेगी। ठीक है ना, ओके। तो नॉन banking फाइनेंशियल कंपनी का मुख्य उद्देश्य क्या था, लोगों को लोन उपलब्ध कराना, कम चार्जेस पर लोगों को लोन उपलब्ध कराना, ये इसका मुख्य उद्देश्य था। यहाँ पर भी बैंकों की तरह आपका लेन देन वाला मैटर होता भी है और नहीं भी होता है, दोनों केस होता है यहाँ पर, ठीक है। मगर मुख्यतः ये काम क्या करेगी, ऋण उपलब्ध कराने का। क्लियर, ठीक। तो non banking financial company, okay. इसके बाद आपका है इसका क्या मतलब होता है, मतलब इसका मतलब क्या होता है, उद्देश्य क्या होगा इसका, ठीक, और इसको क्यों बनाया गया। तो उद्देश्य मैंने आपको बता दिया कि इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, लोन प्रोवाइड कराना, ठीक। ऐसी जगह जहां पर होते हैं, कई कई ऐसी जगह होते हैं जहां पर बैंक नहीं होती, ठीक, और वहां पर लोगों को पैसे की जरूरत होती है, तो ये सब संस्थाएं क्या होती है, नॉन banking जो संस्थाएं होती है वो उनको वहां पर आसानी से लोन उपलब्ध करा देती है। इसके लोन के बहुत सारे प्रकार होते हैं, जैसे हम लोग होम लोन लेते हैं, ठीक, व्हीकल लोन लेते हैं, क्लियर, उसके बाद गोल्ड लोन लेते हैं। तो ये सब जो हम लोग लोन लेते हैं ना, तो ये सब कौन देता है हमको, ये सब कंपनियां, जैसे बजाज फाइनेंस कंपनी हो गई, श्रीराम फाइनेंस कंपनी हो गई, बिरला फाइनेंस कंपनी हो गई। तो ये सब चीजें, ये सब जो कंपनियां हैं वो क्या होती है, ये नॉन banking कंपनियां होती हैं जो हमें लोन प्रोवाइड कराती है। बजाज फाइनेंस कंपनी में आप अपना खाता नहीं खुलवा सकते, वहां पैसे का लेन देन नहीं होगा, मगर वो आपको लोन प्रोवाइड कराएगा। वो आपको कोई भी सामान आप खरीदने जा रहे हैं तो आपको फाइनेंस की सुविधा उपलब्ध कराएगा वो। तो ये जो फाइनेंस की सुविधा उपलब्ध कराने वाला मैटर जो होता है और जो ये बैंक कराती है, ऐसे बैंकों को ही कहा जाता है नॉन banking फाइनेंशियल कंपनी, ठीक है ना। ये बैंक की तरह होते हैं मगर बैंक की तरह इनको मान्यता प्राप्त नहीं होती, ठीक है, क्लियर। सामान्य है, इसमें से अब बोलोगे तो क्वेश्चन क्या बनेगा।
ठीक, तो क्वेश्चन इसमें से एमसीक्यू किस टाइप का बन सकता है, ठीक, ऑलरेडी एक ये हो सकता है कि जैसे बोल देगा कि इसका, इसके कार्य क्षेत्र में क्या शामिल नहीं है, पूछ देगा। ठीक, वैसे मैं एक फैक्ट बात बताऊं, यहां से एक भी क्वेश्चन नहीं बनेगा, एनबीएफसी से एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा और ना ही बनेगा ये, मगर फिर भी मैं पढ़ा रहा हूं इसको। पढ़ाने का रीजन ये है कि आपके सिलेबस में है, ठीक, मगर यहाँ से एक क्वेश्चन नहीं आने वाला, आप एक बार देख लीजिएगा खुद ही। मगर यहाँ पर फैक्ट बात यह है कि यहाँ से क्वेश्चन नहीं आने वाला, क्योंकि कुछ क्वेश्चन ही इसमें नहीं बनेगा ना। एनबीएफसी से क्या पूछेगा, ये पूछेगा क्या कि इनमें से कौन सी नॉन banking एनबीएफसी नहीं है, ये क्वेश्चन बन सकता है। तो दे दिया बहुत सारे तीन चार ठो बैंकों का नाम और बोल देगा पहचानिए इनमें से कौन सा एनबीएफसी नहीं है। तो आपको बस एक चीज याद रखना है, एनबीएफसी में बैंक की तरह होती है मगर बैंक की तरह कार्य नहीं करती, मतलब लेन देन का कार्य नहीं होता, एकदम ना के बराबर, कुछ कुछ होता है, कहीं कहीं पर होता है, क्योंकि ये क्या करती है, आपसे स्कीम के तहत आपसे पैसा जमा करवाएगी और पैसा जमा कराने के बाद उसी के थ्रू लोन देते हैं वो। ठीक है, क्लियर। तो जैसे बजाज फाइनेंस हो गया, तो बजाज फाइनेंस में आप खाते अपना पैसे का लेन देन नहीं करते, ठीक, ओके, मगर वो आपको फाइनेंस की सुविधा उपलब्ध कराती है, ठीक, लोन दे आती है आपको, आप कोई भी सामान खरीदो तो वो प्रोवाइड करवाएगी। श्रीराम फाइनेंस, आप अगर कोई गाड़ी खरीदने जाए हो गए हो, आपके पास पैसा कम है तो आपको वहां पर लोन ऋण उपलब्ध करा देगी, ठीक, कि लो आप ऋण लो और हमको पटाते रहो पैसा। तो ये सब कंपनियों में क्या होता है, खाता नहीं खुलता, मगर ये हमें ऋण उपलब्ध कराती है। तो नॉन banking कंपनी में सिर्फ एक ही वर्ड याद रखना है, और वही चीज क्या चीज, कि ये हमें लोन प्रोवाइड कराती है, ऋण की सुविधा उपलब्ध कराती है। अब ये मत बोलना, ऐसा मत है कि rbi भी तो, एसबीआई भी तो लोन देती है, मगर एसबीआई के लोन देने में और एनबीएफसी कंपनी में दोनों में अंतर है। एसबीआई एक कमर्शियल बैंक है जहां पर लेन देन होता है, लेन देन भी होगा और ये आपको लोन भी देगा, मगर वो हर लोन नहीं देता। ठीक, अब जैसे मान लो आप मोबाइल फाइनेंस कराने गए हो, ठीक, तो मोबाइल अगर आप फाइनेंस कराने गए हो तो आपको एसबीआई से लोन नहीं मिलेगा, मोबाइल खरीदने के लिए वो लोन नहीं देगी आपको, मगर यही लोन मोबाइल के लिए कौन दे देगा आपको, एनबीएफसी कंपनी। मतलब मान लो बजाज फाइनेंस दे दी आपको यही लोन, ये लोन कौन दे देगा आपको, बजाज फाइनेंस। तो ऐसा ऋण, ऐसा लोन जो अन्य बैंक प्रोवाइड नहीं कराते हैं या नहीं करा पाते हैं, ऐसे चीजों के लिए ऋण उपलब्ध कराने के लिए, लोन प्रोवाइड कराने के लिए क्या ओपन किया गया, NBFC, non banking financial company बनाई गई। क्लियर, ठीक, ओके। तो ये अंतर होता है राष्ट्रीय बैंकों में, नेशनल बैंकों में और एनबीएफसी बैंकों में। ठीक है, ओके, ये याद रखिएगा। बताया ना, ज्यादा डीप इसमें क्वेश्चन नहीं आने वाला आपका।
ज्यादा डीप इसमें ना क्वेश्चन जाएगा और ना ही ये ज्यादा लंबा चौड़ा मैटर आएगा, इसमें कुछ है ही नहीं ना, इसमें इस टॉपिक में कुछ है ही नहीं। अगर आप ओवरऑल देखोगे ना तो ये कुछ नहीं है इसमें, क्योंकि ये प्रीलिम्स है और प्रीलिम्स में भी इसमें क्या क्वेश्चन पूछेगा बता दिया हूं मैं। एक तो बोल देगा इनमें से कौन सी नॉन banking कंपनी नहीं है, ठीक। दूसरा पूछ देगा नॉन banking का कार्य क्षेत्र, तो कार्य क्षेत्र क्या है, लोन प्रोवाइड कराना, हर वो लोन प्रोवाइड कराना जो अन्य बैंक नहीं दे पाती, ठीक, ओके। और ऐसी जगह जहां पर बैंक की सुविधा नहीं होती है तो लोगों को क्रेडिट की जरूरत पड़ती है, पैसों की जरूरत पड़ती है, तो वहां पर उनको लोन प्रोवाइड कराती है। बैंक के समान रहेगी मगर बैंक अधिनियम के तहत या कानूनी रूप से बैंक की मान्यता प्राप्त नहीं होती। इस एनबीएफसी को रिजर्व, भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अधिनियम 1934, सॉरी, 1935 के तहत रेगुलेट किया जाता है। मतलब इन बैंकों को भी अगर कंट्रोल करना है, नियंत्रण करना है, इनके लिए रेगुलेट करना है, तो वो भी कौन करता है, rbi करता है, ठीक। चाहे banking सेक्टर हो चाहे नॉन banking सेक्टर हो, दोनों को रेगुलेट करने का काम किसका है, rbi का है, ठीक। याद रखिएगा, नॉन banking कंपनी को भी और banking कंपनी को भी, दोनों को रेगुलेट कौन करेगी, rbi करेगी। बस, इससे ज्यादा इसमें कुछ नहीं है। अब बोल देगा टॉप 10 एनबीएफसी, तो बजाज फाइनेंस है, मुथूट फाइनेंस है, ठीक है ना, उसके बाद आपका श्रीराम फाइनेंस है, तो बहुत सारे नाम है ऐसे ही ऐसे ही, कुछ को नाम तो याद भी नहीं है, इतने सारे फाइनेंस कंपनियां खुल गई हैं, तो छोटे-छोटे चीज के लिए क्या करती है, फाइनेंस करा रही है हर एक चीज के लिए। अब तो ऐसा हो गया है कि हर एक सामान के लिए आपको फाइनेंस की जरूरत पड़ जाती है और हर एक सामान का फाइनेंस हो जाता है। ऐसा कोई भी सामान नहीं है जिसका फाइनेंस ना होता हो। हाँ, कपड़ों वपड़ों का नहीं होता, कपड़ों का नहीं होता, जूता खरीदने जा रहे हो तो जूता के लिए फाइनेंस नहीं होगा, वो एकदम वो ऐसी चीज है कि जिसका फाइनेंस नहीं हो सकता, ठीक है ना, ओके। अब 200 रुपए का जूता है तो 200 रुपए के जूते के लिए आप बजाज फाइनेंस से लोन तो नहीं लोगे, कॉमन सेंस की बात है ये तो, ठीक है, क्लियर। तो कुछ घरेलू सामान जो आवश्यकता है जीवन के लिए, उनके लिए फाइनेंस की सुविधा उपलब्ध कराती है एनबीएफसी, और ये हमको ऋण प्रदान करती है, लोन देती है, ठीक। चाहे हम कोई बिजनेस शुरू कर रहे हैं तो हमको लोन देगी वो, हाउस के लिए हमको लोन देगी, जैसे एचडीएफसी हाउसिंग banking होती है जो हमको क्या देती है, घर खरीदने के लिए लोन देती है, ठीक। हमें कोई कहीं इन्वेस्टमेंट करना है तो हम बैंक से पैसा लेकर के इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों के लिए हमें कौन देगा ऋण, हमको देगा कौन, एनबीएफसी देगी, ठीक। हाउसिंग लोन आपका एसबीआई भी देगा, बट उसके में और एनबीएफसी में अंतर होता है। कभी-कभी ऐसा होता है कि एनबीएफसी बैंकों का जो इंटरेस्ट रेट होता है वो हाई लेवल पर होता है, मतलब वो ज़्यादा होता है, मगर उसका भी निर्धारण कौन करता है, rbi ही करती है, ठीक है। ओवरऑल चाहे वो banking हो चाहे नॉन banking हो, सबके लिए रूल रेगुलेशन कौन करेगा और सबको रेगुलेट कौन करेगा, rbi ही करेगा। क्लियर? इतना जानना है एनबीएफसी के बारे में, इससे ज़्यादा कुछ है ही नहीं इसमें।
ठीक, तो NBFC क्या है? ओके, ऋण उपलब्ध कराती है। ठीक, 1956 अधिनियम के तहत इसको बनाया गया। ओके, क्लियर। rbi इसको रेगुलेट करती है। ये बैंक के समान होती जरूर है, मगर banking कानून के तहत बैंक का दर्जा इसे नहीं है। ठीक, ये लोगों को ऐसी जगह पर, मतलब वो ये लोगों को वह ऋण उपलब्ध कराती जो अन्य banking या जो अन्य राष्ट्रीय बैंक उपलब्ध नहीं करा पाती। ठीक, और कहीं कहीं पर ये वहाँ उपस्थित होती है जहाँ अन्य बैंक की सुविधा उपलब्ध नहीं होती। क्लियर। तो ये आपका था NBFC, ज्यादा है ही नहीं इसमें पढ़ने के लिए। ठीक है, केवल इतना ही है बस, इससे ज्यादा इसमें कोई भी टॉपिक नहीं है, इतना जानना है बस। और जानोगे तो कौन कौन सा banking नॉन banking है, तो बजाज फाइनेंस ले लो, श्री राम फाइनेंस ले लो, मुथूट फाइनेंस ले लो, लिमिंगा ले लो, ठीक है ना, लामा बंद ले लो, ओके, बिरला फाइनेंस ले लो, आदित्य बिरला फाइनेंस कंपनी, ठीक, ओके, सत्या फाइनेंस कंपनी ले लो। तो बहुत सारी ऐसी नॉन banking कंपनियां हैं जो क्या प्रदान करती है हमको, लोन प्रोवाइड करती है, और यही इनका काम होता है। ठीक, फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूं, सबसे महत्वपूर्ण चीज इसका, किसका, नॉन banking कंपनी का, क्या चीज, नॉन banking कंपनी का सबसे महत्वपूर्ण चीज क्या होता है कि यह क्या उपलब्ध कराएगी आपको। ठीक, तो नॉन banking कंपनी क्या काम करती है कि सिर्फ लोन प्रोवाइड करेगी। देखो फिर से बता रहा हूं मैं, कोई क्वेश्चन नहीं इसमें से, बिल्कुल एक क्वेश्चन नहीं आएगा, आप देख लेना, क्योंकि ये कोई टॉपिक ही नहीं है ना, ये कोई टॉपिक नहीं है कि जिसको हम लोग प्री में यूज करें। मेंस के लिए वो हो सक-, हो सकता है, मेंस के लिए ये होगा, ठीक, कि मेंस में ये लिखने के लिए आ जाएगा आपको कि non banking, non, non banking financial company क्या है, इसके उद्देश्य बताइए, इसके कार्य क्षेत्र बताइए, ये आपका मेंस में आ सकता है, बट प्री लेवल पर यहाँ से क्वेश्चन नहीं आने वाला। दो से चार क्वेश्चन आने हैं, दो से तीन क्वेश्चन आने वाले हैं आपके MPPSC में इकोनॉमिक्स से, ठीक, ओके, और उसमें भी फोकस करेगा पूरा वो करेंट मैटर पर, मतलब बजट लेवल पर करे, फोकस करेगा वो, ठीक, ओके। और ज़्यादा डीप गया तो आपको rbi की monetary policy रिलेटेड क्वेश्चन उठा सकता है, और ज़्यादा अगर और मन किया उसका पूछने का तो foreign trade से वो क्वेश्चन उठाएगा। मैक्सिमम दो से तीन क्वेश्चन है आपके इकोनॉमिक्स में, इससे ज़्यादा यहाँ से क्वेश्चन नहीं आने वाला MPPSC में, ठीक है, क्लियर, ओके। तो ये टॉपिक यहाँ पर अपन क्लोज करते हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक आपका जो सबसे इंपॉर्टेंट होगा, जहां से क्वेश्चन बनेगा ही, और वो है आपका बजट। तो मैं भारत का बजट बताऊंगा, भारत का इकोनॉमिक सर्वे बताऊंगा, ये दो चीज आपको मैं इंडिया का बताऊंगा, ठीक। तो कल हम लोग पढ़ेंगे इंडियन इकोनॉमिक्स में बजट को, और दूसरे दिन फिर पढ़ेंगे हम लोग इंडियन इकोनॉमिक्स में इंडियन सर्वे को, ठीक है ना, आर्थिक सर्वेक्षण को हम लोग पढ़ेंगे दो दिन में, क्लियर, ठीक। 2022 के बजट को बताऊंगा, आ चुका है भारत का, क्लियर? इसको बताऊंगा, इसके कुछ महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण उद्देश्य बताऊंगा और प्लस इकोनॉमिक सर्वे, क्योंकि डाटा से ही क्वेश्चन आएगा कहाँ पर आपके इकोनॉमिक्स में। क्लियर? ठीक, तो जितना बताया हूँ एनबीएफसी में केवल उतना ध्यान पे रखिए और केवल उतने को ही बस स्टडी कीजिए, उससे ज़्यादा आपको उसमें नहीं सोचना है। अगर मान लीजिए ये टॉपिक आपसे छूटता भी है तो कोई जरूर कोई कोई नुकसान वाली मैटर नहीं है ये, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से आएगा भी नहीं आएगा कोई कंफर्म नहीं, और मेरे ख्याल से तो नहीं आएगा क्योंकि ये कोई टॉपिक ही नहीं बनता। ठीक, क्लियर? फिर भी सिलेबस में होने के कारण इसको मैंने आपको पढ़ा दिया, तो जितना पढ़ाया हूँ एनबीएफसी को केवल उतना ही स्टडी कीजिएगा, उससे ज़्यादा इसको बिल्कुल मत पढ़िएगा। मेन फोकस करना है बजट पर, ठीक, जिसको मैं कर लूँगा क्लास आपकी बजट की। क्लियर? ठीक, चलिए, थैंक यू सो मच, जय हिंद।